हेलो फ्रेंब्स वेलकम टो मैं चैनल आज हम बात करने वाले है water wall के बारे में या फिर inlet wall इसको बोलते है अचली inlet wall water wall होता क्या है washing machine जो रहता है इसको पानी की supply दिनी के लिए कट अफ करनी के लिए use होता है नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें अभी प्रोडम्स क्या क्या आते हैं इसमें जो है प्रोडम्स जो है एक एक बार जो है इसका वाटर वाल शॉट हो जाता है या फिर ओपन हो जाता है मतलब इसका जो है कॉइल रहते हैं अंदर ओपन हो जाता है इसकी वैसे जो है इसके पान और इसका वर्किंग क्या कह रहता है? जैसे कि आप देख नर सब्टर रहता है, यहाँ पर एक इसकंद देख सकते ही, तर ऑक दो साची समय पाल काड़ान है, इसमें उप नीचे, और यहाँ पर काड़ी पंतर है, तो अब आप द इसा एक कोईल रहता है, और एक जो ही इसका housing रहता है तो अभी चले बात करते हैं इसका working के बारे में इसमें जो है जबी भी हम इसको मतलब water wall को 220 supply देते है इसका जो piston rod जो है अब मतलब ऊपर हो जाता है एक पर होने के बाद ये अंदर जो die Workshop रहता है ये इससे बेटा हुआ रहता है इसको जो है close open करने का रोटरह जो है वाला रोडुं पहला इसे बैटने के बाद ढाइफ्रंको जो है open close करता है इसकी वाड़े से गया है और अगर समझा आपका कॉईल खराब है यह वाला तो एक यो हमको बहुतरौब काम नहीं करेगा काम नहीं करेगा मतलब क्या है यह उन तो होगा लेकिन इसका जो मैगनेटिक फिल्ड जो है तो क्रेट नहीं करेगा और पानी का फ्लो जो है आपको नहीं आएगा वाशिंग मशिन में इस कंडिशन में जो आपको पूरा वाटर वाली रिप्लेस करना पड़ेगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा आपको वीडियो अच्छा लगे रहेगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब मैं चनल थैंक यू थैंक यू फो वाचिन वीडियो